अपने प्राकृतिक एंटिबाउटिक और एंटिवाइरल गुनों के साथ, प्यास का उप्योग प्राचीन काल से और शदिय प्रयोजनों के लिए किया जाता रहा है। मानव शरीर पर इस पोशक तत्व के सकारात्मक प्रभाव, जो स्वास्थ जगत को चकित करते हैं, असंख्य हैं और हर दिन एक नया लाब हो जा जा रहा है। यह भोजन जो हमारे शरीर को अविश्वस्तनिय लाब प्रदान करता है, खास कर जब खाना पकाने से सेवन किया जाता है। कई चयापचय रोगों के लिए अच्छा है। प्याज के सेवन के क्या फाइदे हैं? इसका सेवन कितना और कब करना चाहिए? आए एक साथ जाच करें। वाणूओं की संख्या को बढ़ा कर हमारी सभी पाचन क्रिया को सुधारता है और आतों के वनस्पतियों की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपून जिम्मेदारी लेता है। साथ ही प्याज में पाए जाने वाले खनिज रक्त को पतला करने वाले प्रभाव दिखाते हैं जिससे नसों में पटे का निर्मान को रोखने और नसों में सूजन से लड़ने में मदद मिलती है। विशेश रूप से प्याज जो ट्राइगलिस्राइट के गठन और खराब कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। लंबे समय में हिरदे रोगों के जोखिम को कम करने में योगदान देता है। इसकी समरिध पोटेशियम सामगरी के साथ यह धारीदार मानस्पेशियों के का राम में और शरीर के जल संतुलन को बनाये रखने में बहुत प्रभावी है। यह रक्तचाप को संतुलिद करके धम्नियों को आराम प्रदान करता है। विशेश रूप से रक्तचाप के असंतुलन को रोकता है। इसके अलावा प्यास क्वेरसेटिन का एक सम्रिध शोध ह शरीर में रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने के लिए क्वेर सेटिन आवश्यक है। विशेश रूप से यह फॉस्फोरस के साथ सहयोग करता है और आंत में शर्करा के अवशोशन को कम करता है। इसकी उच्छ एंटियॉक्सीडेंट सामगरी के साथ यह शरीर में अतिर चे गतिविधियों की गुनवत्ता को बढ़ाता है और उर्जा चयाप्चे में वसा कोशिकाओं के उप्योग को प्रोटसाहित करता है। स्वास्थ मांसपेशियों और हड़ी के उतकों के लिए प्याज यह पोशक, तत्वतीवर और पुराने दर्द दोनों को कम करता है। यह प्रभाव के कारण हड़ी और मांसपेशियों की चोटो सहित कई शारीरिक समस्याओं के लिए अच्छा है क्योंकि इसमें लाबकारी योगिक होते हैं जो सहयुक्त और हड़ी के उतकों की सुरक्षा के लिए काम करते हैं। इसके अलावा फॉसफोरस और कैल्शियम जै इसमें आयरन और कौप की मात्रा भी होती है जो दोनों हड्यों के स्वास्थे को बनाए रखने के लिए आवश्यक हैं। यह पदार्थ पोटेशियम के साथ सहयोग करके मांसपेशियों के संकुचन को बढ़ाते हैं। यह मांसपेशियों को आराम देता है और मजबूत करत देता है और लंबे समय में हमारे पूरे शरीर के स्वास्थे में सुधार करता है। बीमारियों के खिलाफ प्याज। आधा प्याज एक व्यक्ति की दैनिक विटामिन C की जरूरत का 30% पूरा करता है। एक एंटि आकसीडेंट के रूप में विटामिन C अन्य योगिकों के साथ हमारे शरीर के जीवानू और वाइरल रोगों के प्रतिरोध को बढ़ाता है। यह पीरियद्स के दोरान वीमारी के दोर से उबरना आसान बनाता है जब प्रतिरक्षा प्रनाली कमजोर होती है। जैसे की फ्लू, सर्थी और फ्लू, दूसरी ओर, निूरो टॉक्सिन मस् शाक्त पदार्थों को बांधता है और उन्हें बाहर निकाल देता है। यह तंत्र का तंत्र पर आराम प्रभाव दिखाता है। तो क्या प्यास खाने से कोई नुकसान है? कब और कितना सेवन करना चाहिए? सबसे पहले तो प्यास के सेवन से पेट की समस्या वाले लोगों चाहिए। साथ ही प्यास की तैयारी में अतिरिक्ट तेल का इस्तिमाल सेहत के लिए ज्यादा फाइदेमंद नहीं होगा। हमने जिन लाभों का उलेक किया है। वे उप्योग प्रक्रियाओं के दोरान प्यास की स्वस्थ तैयारी और खपत पर आधारित हैं। बहुत अध करने की सलाह देते हैं। खास तोर पर इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए प्यास बहुत जरूरी है। इस जानकारी के आलोक में आप प्यास को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं और इसके दीर कालिक लाभों का लाभ उठा सकते हैं। अगर आप हमारे वीडियो को पसंद करते हैं। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। अच्छी तरह से रहें, सूचित रहें।